गोल्ड के ऊपर एनालिसिस करके बताने वाला हूं कि आने वाले ट्रेडिंग सेशन में गोल्ड में क्या मूवमेंट देखने को मिल सकता है। सबसे पहले यहाँ पे डॉलर इंडेक्स में एनालिसिस करूंगा, उसके बाद गोल्ड मेगा के ऊपर एनालिसिस करके बताने वाला हूँ। फर्स्ट टाइम विजिट करें, कोशिश करें चैनल को सब्सक्राइब करने की, और डेली बेस के ऊपर आपको इंट्राडे लेवल चाहिए तो TELEGRAM CHANNEL जरूर ज्वाइन करें। One of the best analysis एकदम फ्री प्रोवाइड करता हूँ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सुबह छः बजे से लेकर रात के बारह बजे तक नॉन स्टॉप आपको लेवल्स प्रोवाइड किया जाता है। सुबह छः बजे से लेकर डॉलर्स के लेवल्स आपको मैं प्रोवाइड करता हूँ, और उसके बाद जैसे ही MCX मार्केट ओपन होता है तो MCX के भी लेवल्स आपको मिलते हैं। TELEGRAM CHANNEL बिल्कुल फ्री है, कोई भी चार्जेस नहीं है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। One of the best analysis आपको नॉन स्टॉप आपको वहां पे मिलता है, लिंक बिल्कुल डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, कॉपी और पेस्ट भी कर सकते हो किसी को ज्वाइंट होने में दिक्कत आ रहा है तो। बात करेंगे लाइव मार्केट में, यहाँ पे देखोगे तो उन्नीस सौ अस्सी की डॉलर के आसपास अभी लाइव ट्रेडिंग हो रहा है, बिल्कुल फ्लैट ट्रेडिंग हो रहा है। आज इंडियन मार्केट क्लोज था, उसकी वजह से डॉलर में भी आज मूवमेंट देखने को नहीं मिल रही है। चार पांच ट्रेडिंग सेशन हो गए, एक कंसोलिडेशन जोन बना हुआ है। बात करेंगे सपोर्ट रेजिस्टेंस की तो अठारह सौ का आसपास एक बहुत ही स्ट्रांग सपोर्ट निकल के आ रहा है। लग रहा था इस लेवल पे आने के बाद कि और गिरावट आएगा, कम से कम सत्रह सौ डॉलर तक गिरावट आएगा, एक एक्सपेक्टेड था। लेकिन जिस तरीके से यहाँ पे उन्नीस सौ साठ के आसपास ट्रेडिंग हो रहा था और अठारह सौ तक डॉलर तक आया था, कम से कम एक सौ पचास डॉलर तक गिरावट नॉनस्टॉप आपको यहाँ पे देखने को मिला। उसके बाद जिस तरीके से यहाँ पे रिकवरी देखने को मिल रही है, पिछले वाले रेजिस्टेंस के ऊपर अभी ट्रेड होते हुए देखने को मिल रहा है, तो आने वाले दिनों में ऐसा लग रहा है कि अगेन यहाँ से मूव करेगा, कम से कम इक्कीस सौ डॉलर तक अपसाइड रैली एक्सपेक्टेड लग रहा है। रही बात, मैं कोई सेबी रजिस्टर्ड एनालिसिस नहीं हो, जो एनालिसिस करूंगा वो हंड्रेड परसेंट सही रहेगा। ये जो एनालिसिस है ये मेरा पर्सनल एनालिसिस है और ये होल्डिंग बेस्ड एनालिसिस है। कम से कम आपका दो से लेके तीन महीने का व्यू है, तभी ये प्रॉफिटेबल एनालिसिस आपके लिए रहेगा। जो डॉलर में ट्रेड करना चाहते हैं बिल्कुल ऑक्टा एफएक्स के थ्रू आप डीमैट अकाउंट ओपन कर लीजिए, विद इन फाइव मिनट्स के अंदर आपका डीमैट अकाउंट ओपन हो जाएगा और साथ में साथ लाइव सपोर्ट भी आपको मिलता है। तो TELEGRAM CHANNEL आप ज्वाइन कर सकते हो। डॉलर में ट्रेड करने के लिए लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, बिल्कुल आप डीमैट अकाउंट ओपन कर लीजिए। अभी रेजिस्टेंस की बात करेंगे तो दो हज़ार पाँच के आसपास स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस निकल के आ रहा है। किसी को यहाँ पे फ्रेश बाय की पोजीशन बनाना चाहते हो तो दो हज़ार पाँच के ऊपर आप बाय की पोजीशन अगेन फ्रेश बाय कर सकते हो और स्टॉप लॉस लगाना है तो बिल्कुल छोटा सा एक स्टॉप लॉस प्लेस कर सकते हो नाइनटीन थर्टी के आसपास। नाइनटीन थर्टी का नाइनटीन थर्टी का एक स्टॉप लॉस लगा दीजिए, दो हज़ार पाँच के ऊपर आप बाय की पोजीशन बनाइए। अपसाइड के जो टारगेट रहेंगे वो कम से कम इक्कीस सौ डॉलर तक के लिए पोजीशन आप होल्ड कर लीजिए। बात करेंगे क्या हम इस लेवल पे सेल की पोजीशन बना सकते हैं क्या, जब तक नाइनटीन थर्टी डॉलर के नीचे डॉलर में सस्टेन नहीं करता गोल्ड तब तक आप सेल की पोजीशन बिल्कुल मत बनाइए, क्योंकि इसका ओवरऑल ट्रेंड शॉर्ट ड्यूरेशन पे अप ट्रेंड है और अप ट्रेंड मार्केट में आपको बाइंग की अपॉर्चुनिटी होना चाहिए, ना कि सेलिंग की अपॉर्चुनिटी। बात करेंगे रेजिस्टेंस हो सके मार्केट लेके नीचे आ जाए तो कम से कम 1930 का लेवल ब्रेकडाउन होने दीजिए, तब आप सेल की पोजीशन बना सकते हो। तब तक वेट एंड वॉच कर लीजिए। बात करेंगे जो ऑलरेडी बाय पे बैठे और उनका अच्छा खासा प्रॉफिट हो रहा है वो कहाँ पे एग्जिट कर सकते हैं। इक्कीस सौ का टारगेट के लिए पोजीशन आप होल्ड करिए। आप 1930 डॉलर का क्या लगा दीजिए, भी ट्रेल स्टॉप लॉस लगा दीजिए। जब तक इसके नीचे मार्केट सस्टेन नहीं करता तब तक आपको एग्जिट करने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल अपनी पोजीशन होल्ड करिए। आने वाले दिनों में 2100 टारगेट के लिए आप पोजीशन होल्ड कर सकते हो। और जो ऑलरेडी सेल पे बैठे और उनको अच्छा खासा लॉस हो रहा है वो कहाँ पे एग्जिट कर सकते हैं, तो 2100 का लेवल जब जाएगा वहां पे एक सेल की पोजीशन अगेन ऐड कर सकते हो और वहां पे अपनी पोजीशन एवरेज करके और मार्केट नीचे आएगा तब पोजीशन आप एग्जिट कर सकते हो। तो ये एनालिसिस रहेगा आने वाले दिनों में डॉलर इंडेक्स में। बात करेंगे एमसीएक्स मार्केट में। एमसीएक्स मार्केट में भी लाजवाब बाइंग देखने को मिल रही है। लाइव मार्केट में देखोगे तो लगभग लगभग साठ हजार के ऊपर अभी ट्रेड करते हुए डॉलर में के साथ साथ एमसीएक्स में भी आपको देखने को मिल रहा है। ओवरऑल ट्रेंड की बात करेंगे, जिस तरीके का ट्रेंड है उस तरीके का देखोगे तो क्लियर कट अभी भी अप ट्रेंड है। अपने सपोर्ट को एक बार भी ऐसा नहीं हुआ जिसने अभी ब्रेकडाउन किया है। साठ हजार का लेवल ऐसा लग रहा था कि नहीं जाएगा दोबारा, लेकिन वो अभी उसके ऊपर भी ट्रेड करते हुए देखने को मिल रहा है प्रीवियस रेजिस्टेंस के ऊपर। क्या हम इस लेवल पे बाई की पोजीशन बना सकते हैं क्या? साठ हजार पाँच सौ के ऊपर अगेन आप बाई की पोजीशन बनाइए, लेकिन ध्यान में रखिए जिस तरीके का मार्केट का जिस तरीके का अप ट्रेंड है, कभी भी मार्केट ट्रेंड चेंज हो सकता है, तो ध्यान में रखना है। प्रॉपर स्टॉप लॉस मेंटेन करते हुए आपको बाई की पोजीशन बनाना है। इन द केस मार्केट के अंदर आप स्टॉप लॉस नहीं लगाते हो और बाई साइड फंस जाते हो तो काफ़ी दिन तक आपको वेट भी करना पड़ सकता है। तो प्रॉपर यहाँ पे अट्ठावन हज़ार पाँच सौ का क्या लगा दीजिए, स्टॉप लॉस लगा दीजिए। साठ हज़ार पाँच सौ के ऊपर आप क्या कर लीजिए, बाई की पोजीशन बनाइए। कम से कम बासठ हज़ार के लिए पोजीशन आप होल्ड कर सकते हो। आने वाले दिनों में जो गोल्ड का ट्रेंड है उसके हिसाब से देखोगे तो कम से कम बासठ हज़ार तक गोल्ड आपको जाते हुए देखने को मिलेगा। लेकिन ध्यान में रखिए इतने हाई ऊपर जाने के बाद कभी भी ट्रेंड चेंज हो गया तो बहुत तेजी से गिरेगा। तो प्रॉपर स्टॉप लॉस मेंटेन करते हुए अट्ठावन हज़ार पाँच सौ का स्टॉप लॉस लगाते हुए आप सेल के ऊपर सॉरी बाय के ऊपर कंटिन्यू पोजीशन होल्ड करिए। जो ऑलरेडी बाय पे बैठे बिल्कुल पोजीशन होल्ड करिए विद द स्टॉप लॉस अट्ठावन हज़ार पाँच सौ। अट्ठावन हज़ार पाँच सौ के नीचे जब तक नहीं आता तब तक आपको बाय की पोजीशन एग्जिट नहीं करना है। ट्रेंड को फॉलो करिए। अप ट्रेंड मार्केट में आप बाय के ऊपर बने हो, बिल्कुल बने रहिए। अगेन अपसाइड में टारगेट में जो बासठ हज़ार का लेवल है वो आता नहीं है तब तक आपको पोजीशन बाय साइड की होल्ड करना है। क्या हम इस लेवल पे सेल की पोजीशन बना सकते हैं क्या? तो इस लेवल पे बिल्कुल सेल की पोजीशन नहीं बनाना, आपको सेल की पोजीशन बनाना है तो अट्ठावन हज़ार पाँच सौ के नीचे डेली कैंडल क्लोज होने दीजिए, एक बार कंफर्मेशन होने दीजिए। ऐसा नहीं है कि मार्केट ऊपर गया तो ऊपर नहीं जाएगा, गिरेगा, ऐसा कभी नहीं सोचना है। ट्रेंड रिवर्सल होने दीजिए, ट्रेंड को फॉलो करिए। जिस दिन ट्रेंड डाउन ट्रेंड स्टार्ट होगा वो दिन आप सेल की पोजीशन जरूर बनाइए। अट्ठावन हज़ार पाँच सौ के नीचे मार्केट सस्टेन करेगा तभी आपको सेल की पोजीशन बनाना है। और अपसाइड में जो स्टॉप लॉस रहेगा वो इकसठ हज़ार का स्टॉप लॉस रहेगा और डाउन साइड में जो टारगेट रहेगा वो चौपन हज़ार का टारगेट रहेगा। लेकिन सेल ही तभी करना है जब अट्ठावन हज़ार पाँच सौ के नीचे सस्टेन करेगा। कम से कम डेली कैंडल क्लोज होना जरूरी है। जो ऑलरेडी सेल पे बैठे और उनको अच्छा खासा लॉस हो रहा है वो यहाँ पे बासठ हज़ार का एक कॉल ऑप्शन बाय कर सकते हो। बासठ हज़ार का कॉल ऑप्शन करने से ये फायदा होगा कि जो आपकी पोजीशन है वो हैज हो जाएगी, प्रॉफिट तो नहीं मिलेगा लेकिन आपका लॉस होने के जो चांसेस है वो नहीं के बराबर रहेंगे। और जिस दिन बासठ हज़ार जाएगा उस दिन आपको वो कॉल ऑप्शन एग्जिट कर लेना है और वहां पे एक सेल की पोजीशन ऐड कर लेना है, किसमें, फ्यूचर के अंदर। तो ये एनालिसिस रहेगा आने वाले दिनों में डॉलर में, साथ साथ एम सिक्स मार्केट में। जो भी एनालिसिस बताया, होल्डिंग बेस बनाया बताया, कोई भी इंट्राडे का रिकमेंडेशन नहीं है। इंट्राडे लेवल चाहिए तो TELEGRAM CHANNEL जरूर ज्वाइन करिए, one of the best analysis एकदम फ्री प्रोवाइड कराता हूँ, कोई भी चार्जेस नहीं है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मिलते हैं नए वीडियो टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।